एक दिन की बात है, बाशाय अक्पर के राद सभा में एक ज्यानी पंडित आया हुआ था वहा कुछ सवालों के जवाब बाशाय से जानना चाहता था, लेकिन बाशाय के लिए उसके सवालों का जबाब देना मुश्किल हो गया था इसलिए उन्होंने पंडित के सवालों के जवाब देने के लिए बीरबल को आगे कर दिया बीरबल की चतराई से सभी वाकिफ थे और सभी को उम्मीद थी कि बीरबल पंडित के हर सवाल का जवाब असानी से दे सकते हैं पंडित ने बीर्बल से कहा बीर्बल मैं तुम्हें दो विकल्प देता हूँ पहला या तो तुम मेरे एक मुश्किल सवाल का जबाब दो और दूसरा कि मेरे सो असान से सवालों का जबाब दो बीर्बल ने सोच विचार करने के बाद ये कहा महराज मुझे आज अपनी बीवी को शाम को बजार लेके जाना है इसलिए मैं आपके एक मुश्किल सवाल का ही जबाब दे सकता हूँ फिर पंडित ने बीर्बल से पूछा ठीक है तो बताओ मुर्गी पहले आई थी या अंडा बीर्बल ने तुरंध पंडित को जबाब दिया महराज मुर्गी पहले आई थी फिर पंडित ने उनसे पूछा कि तुम इतनी असानी से कैसे बोल सकते हो कि मुर्गी पहले आई इस पर बीर्बल ने पंडित से कहा कि यह आपका दूसरा सवाल है और मुझे आपके एक ही सवाल का जबाब देना था ऐसे में पंडित बीर्बल के सामने कुछ बोल नहीं पाया और बिना बोले ही दर्बार से चला गया बीर्बल की इस चतुराई और अकलमंदी को देखकर अकबर हमेशा की तरह ही इस बार भी बहुत खुश हुए इससे बीर्बल ने साबित कर दिया कि बाश्या अकबर के दर्बार में सलहकार के रूप में बीर्बल करहना कितना जरूरी है